राजस्थान की रजित बुन्दे इस चैप्टर में लेखक राजस्थान की रेतिली भूमी में कुई कवर्नन करता है कुई किसे कहते एक छोटा कुवा की तरह का होता है उस कुई को खोदने के लिए चेलवांजी कारे कर रहा है चेलवंजी होता है जो जिजारे का कारे करते हैं उसे चेलवंजी बोला जाता है फिशेश कर ये कुईयां बनाने का कारे करते हैं और वह बसॉली से खुदाई कर रहा है मिट्टी खोदने का एक यंत्र होता है बसॉली उससे खुदाई कर रहा है जहां वैं कुई बना रहा है उसमें फीतर बहुत गर्मी है उसके अंदर फैयंकर गर्मी है और उस गर्मी को कम करने के लिए बाहर खड़े लोग बीच बीच में मुठी भर के रेत बहुत चोर से नीचे फैकते हैं इससे ताजी हवा अंदर चली जाती है और गहराई में जमा दम घोटू गर्मावा बाहर निकल जाती है इससे चेलवान जी की जान बचाने में यह कार्य करता है चेलवान जी सिर पर कांसे पीतल या किसी अन्यधातू का टॉप पहनते हैं ताकि उनको चोट ना लगे उपर से मिट्टी आदी गिर करके उनके सिर में कोई चोट ना पाल देते हैं थोड़ी सी खुदाई के बाद चेलवान जी कुए की खुदाई और चिनाई करने वाले प्रशिक्षित लोग होते हैं इन्हें प्रशिक्षन दिया जाता है एक दूसरी से देखकर वो कुई बनाना सीखते हैं कुई जो होती है वो कुई से छोटी होती है पर भूमी का पानी भी नहीं आता है और जो भूमी के उपर पानी बहता है वह नहीं आता है मरू भूमी में रेत बहुत जादा पाई जाती है जिसा कि आप सभी को पता है मरू स्थल में रेगिस्तान में मिट्टी होती है रेत होती है यहां वर्शा का पानी जल्दी से भूमी में चला जाता है और रेत की सत्य से 10-15 हाथ से 50-60 हाथ नीचे खड़िया पत्थर की पत्थी होती है खड़िया पत्थर होता है चुना पत्थर की तरह का उसकी एक पत्थी होती है यह परत होती है इस पट्टी से मिट्टी के परिवर्तन का पता चलता है कुवों का पानी इस छित्र में खारा होता है पीने के पानी के लिए यहांपर कुवी बनाई जाती है पट्टी का तभी पता चलता है जहां बर्षात का पानी एकदम से मिट्टी में ना जाए यह है पट्टी वर्षय के पानी और गेहरे खारे भूजल को मिलाने से रोकती है लत है बर्षात का पानी रेत में नमी की तरह फैल जाता है तो रेत के कन अलग होते हैं विचि पकते नहीं हैं पानी गिरने पर कण भारी हो जाते हैं परंतु अपनी जगे नहीं छोड़ते हैं इस कारण मरू भूमी पर धरती में दरारें नहीं पड़ती और वर्षा का भीतर समया जल अंदर ही रहे जाता है और यह नमी बूंद बूंद करके कुई में जमा हो जाती है अगर इस बात को समझने की कोशिश करिए कि जो पानी है वो कुई में चला जाता है राजस्थान में पानी को तीन रूपों में बाटा जाता है बहुती परीक्षापियों की जानकरी मैं आपको बता रही हूं पालर पानी यानि सीधे बर्षाट से हमें जो पानी मिल रहा है उसे क्या कहते है पालर पानी कहते हैं और ये धरातल पर बहता है जनी जमीन के उपर उपर बहता है दूसरा तरह का जो पानी होता है वो होता है पताल पानी जो कुओं में से निकाला जाता है यह पताल में से निकाला जाता है तीसरा होता है रिजानी पानी और यह धरातल से नीचे उत्रा लेकिन पताल में नहीं मिल पाया यह बीच की जो चीज़ उती है उसे क्या कहते है रिजानी पानी कहते हैं ना तो धरती के उपर का पानी नहीं जमीन के नीचे का पानी बलकि दोनों के बीच में जो पानी होता है वह होता है रेजानी पानी वर्षा की मातरा रेजा शब्द से मापी जाती है रेजा क्या है वर्षा की मातरा से मापी जाती है जो धरती में जितनी वर्षा गई है उसको नामता है रेजा यह है रेजा पाने को ही अपने भीतर समेट लेती है यह कुई जो पीने के काम में ले जाती है राजस्थान के लोगों के द्वारा तो यह 4-5 हाथ के व्यास की होती है और 30-60 पेसेट हाथ की गेहरा इसकी होती है कुई का मेन जो पाट होता होती है इसकी चिनाई और अगर चिनाई करते वक्त चूक हो गई तो निश्चित रूप से चेजारों के प्राण वो ले सकती है हर दिन खुदाई से निकले हुए मलबे को बाहर निकाल करके काम की चिनाई के जाती है कुई की चिनाई इंट या रसे से की जाती है कुई खोदने के साथ साथ खीप एक घास होती है एक तरह की घास होती है जो कफी मजबूत घास होती है उसका एक मोटा रस्सा तयार करते है पहले उसे बुन करके उसे अपश में बांद करके खीप का रस्टा तयार किया जाता है और फिर इसे हर रोज कुई के तल पर दिवार के साथ सटा करके गोल रूप में बिछाया जाता है इस तरह हर घेरे में कुई बंती चले जाती है अन्य था मिट्टी किसकने वाली होती है बालूई मिट्टी जो होती है तो उसको समाने के लिए इस रस्टे का प्रयोग किया जाता है ताकि दुरगटना ना हो लगबग पांच हाथ के ब्यास की कुई में रस्टे की एक कुंडले का सिर्फ एक घेरा बनाने के लिए 15 हाथ लंबा रस्टा चाहिए इस तरह करीब 4000 आथ लंबे रस्टे की हमें जरूरत होती है पत्थर या खीप ना मिलने पर चिनाई का करे लकड़ी के लंबे लठों से भी कर दिया जाता है ये लठे अर्णी, बन, बावर, कुंबट आदी के पेड़ों की मोटी टेहनियों से बनाए जाते हैं ये जरी रख्ष बताए हैं रजस्थान में पाये जाते हैं ये नीचे से उपर की और और एक दुसरे में फसाकस निविद्व कर ने खिले क्या से बांतिया जाता है खड़िया पथर की पटी आते ही काम समापत हो जाता है यानि जहां पर भी आपको खड़िया पथर मिल गया वहीं पर कोई मनाना बंद हो जाता है और कोई के सफलता का उत्सव मनाया जाता है यानि कि पानी इसमें आने लग जाता है पहले काम पूरा होने पर आधी दिया जाता था, लेकिन आजकल तो केवल मज़़ूरी दी जाती है, आजकल पहले वाले प्रथा खतम हो गई है और केवल उन्हें मज़़ूरी दी जाती है, जैसल मेर मेर में पालिवाल ब्रह्मन वे मेघवाल ग्रस्ती खुद भी कुईयां बनाते थे, कुई का मुँझ छोटा रखा जाता है उसका कई सारे कारण होते हैं कि पहला रेत में जमा पानी से बुने धीरे धीरे रिष्टी है मुझ बढ़ा होने पर कम पानी अधिक फैल जाता है इसलिए उसे निकाला नहीं जासकता तो कुई का मुझ चोटा रखा जाता है छोटे व्यास की कुई में पानी दो-čार हाथ की उचाई ले लेता है पानी निकालने के लिए छोटी चरस का प्रयोग किया जाता है दूसरे छोटे मुझ को ढकना भी सरल है अन्यथा पीने का पानी खतम हो जाता है खराब हो जाता है और बड़े मुखी कुई यदि हम रखेंगे तो भाफ बन करके पानी ओड़ जाएगा इसलिए छोटी कुई बनाई जाती है कुईयों के ढकनों पर ताले भी लगने लगे है यदि कोई गहरी हो तो पानी खीचने की सुविधा के लिए उसके उपर घिरनी या चक्री भी लगाए जाती है जिसे पूली बोलते है और यह है घरेडी, चर्खी, फॉरेडी इसके कई सारे नाम होते है वहां की अलग-अलग भाशों में अलग-अलग नाम होते है खड़िया पत्थर की पट्टी एक बड़े क्षित्र में से गुजरती है इस कारण कुई लग-बग हर घर में यहाँ पर मिल जाती है सबकी निजी संपती होते हुए भी यह साजनिक संपती माने जाती है इन पर ग्राम पंचायतों का निरण नियंतर रहता है किसी नई कुई के लिए स्विक्रती कम ही दे जाती है क्योंकि इससे पानी जो है उतना ही आएगा भूमी के निच्चे की नमी का दिक में वाजन हो जाएगा तो पानी बढ़ जाएगा और कुई में पानी खतम हो जाएगा इसलिए नई कुई बनाने से पहले स्विक्रती नहीं दी जाती है राजस्थान में हर जगे रेत के नीचे खड़िया पथर नहीं है इसलिए ये बट्टि चूरू भी करने जैसल मेरादी छेत्रों में आदि आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको कुई या बहुत देखने में आ जाएंगी जुन जुन जिले के गाउं में भी कुछ मिल सकती है यही कारण है कि इस चेत्र के गाउं में लगवग हर घर में एक कुई यानि छोटा कुई का रूप पाया जाता है जो कुई नहीं होता है लेकिन उसका प्रतिरूप होता है उसके जैसा दिखाई देता है और वैसा ही करे भी करता है